देखिए, अगर आप अपने Facebook का नेम चेंज करना चाहते हैं तो उसको किस तरीके से करते हैं आज के इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहला आपका काम क्या रहेगा कि जो देखिए तीन लाइन, तीन लाइनें दिख रही हैं ऊपर दाहिने साइड पे, है ना, तो उसमें क्लिक करेंगे। ये क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपका ऑप्शन एक आएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, तो उसमें क्लिक करेंगे। उसमें क्लिक करने के बाद आपका एक ऑप्शन आएगा सेटिंग का, तो सेटिंग वाले पे क्लिक कर देंगे। सेटिंग वाले पे क्लिक कर देंगे और सेटिंग वाले पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन खुल गया आपका पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, है ना, तो इसमें क्लिक कर देंगे। इसमें क्लिक करने के बाद ये देखिए नेम का एक ऊपर ऑप्शन आ रहा है, तो नेम वाले में क्लिक कर देंगे। हम नेम वाले पे क्लिक करने के बाद ये स्क्रीन देखिए ओपन हो गई है, है ना। जो आपका पहले का नाम है वो यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद देखिए नीचे नोट भी दिख रहा है कि इसको पढ़ लेते हैं। If your change your name on Facebook, अगर आप Facebook में अपना नाम चेंज करते हैं तो you can not change it again, इसको आप दोबारा नहीं चेंज कर सकते हैं फॉर सिक्सटी डे, मतलब साठ दिन के लिए फिर आप इसको दोबारा नहीं चेंज कर सकते हैं। अगर आप एक, एक बार आपने चेंज कर दिया तो लमसम दो महीने बाद ही आप इसको दोबारा चेंज कर सकते हैं। तो आप लोग सोच समझ के नाम चेंज करना। देखिए मेरा लिखा है जैसे प्रदीप बघेल, तो इसको हम अपने चैनल के नाम से दोबारा बनाना चाहते हैं तो प्रदीप कर दिया और नीचे कर दिया Kanpur. तो ये देखिए Kanpur है ना, ये कर दिया। और इसमें नीचे आ जाएगा तो रिव्यू चेंज कर देंगे। तो रिव्यू चेंज पे इस तरीके से क्लिक करेंगे और ये Pradeep kanpur के नाम से इसमें लिखा है please note you won't be able to change your name within sixteen day, क्योंकि साठ दिन तक आप एबल नहीं होंगे चेंज करने के। To save this setting please enter your Facebook password, इसमें अपना पासवर्ड आप लोग डालेंगे। अगर आप चेंज कर रहे हैं तो अपना पासवर्ड डालेंगे क्योंकि कंफर्म कर रहा है कि आप हैं कि नहीं। तो अपने Facebook का पासवर्ड यहाँ डाल देंगे, जो भी आपके Facebook का पासवर्ड हो तो उसको आप लोग यहाँ से डाल देंगे। सेव चेंज पे क्लिक करेंगे फिर, और ये देखिए Pradeep kanpur नाम से आपका जो, जो आपका नाम चेंज किया होगा आपने तो चेंज हो जाएगा। तो thank you दोस्तों, अगर वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो तो सपोर्ट करें चैनल का। Thank you.